नमस्कार, मैं nakli ravish kumar. पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि डॉक्टर प्रमोद ने मुझे पागल खाने में कैद कर दिया था। ये साले bjp वाले भी ना बस मौका ढूंढते हैं हमको जेल में डालने का। पिछले ही महीने हमको सिग्नल पे हेलमेट चेकिंग में पुलिस ने पकड़ लिया और कहने लगे अब आपको 25 साल की जेल होगी, जबकि हम तो साइकिल से जा रहे थे। वो तो भला होसवारा और ध्रुव का कि हर बार ट्विटर पर hashtag release ravish Kumar trend करा देते हैं। कुणाल का नाम हम नहीं लेंगे क्योंकि उस चूटे को पूरे वक्त यही लगता रहा था कि ये लोग मेरी कोई बायोपिक पिक्चर रिलीज करने की बात कर रहे हैं। खैर चलिए, पिछले बार जो काम अधूरा छोड़ा था आज उसे पूरा करने का प्रयास करते हैं और एक बार फिर आपको इस रांची के पागलखाने के अंदर लेकर चलते हैं।
नमस्कार रवीश जी।
नमस्कार नमस्कार, आपका परिचय?
मैं बरखा, इस हॉस्पिटल की नई डॉक्टर।
अरे बरखा तो मेरी दोस्त का भी नाम है। और वो पहले वाले का क्या हुआ?
वो तो सस्पेंड हो गया।
ओह चलिए अच्छा है आप लोगों ने खुद ही उसे सस्पेंड कर दिया, वरना हम तो एक बहुत ही बड़े पॉलिटिशियन को फोन करके उसको अंदर करवाने वाले थे।
किसे कॉल करते? राहुल गांधी को?
अरे राहुल को क्यों करेंगे भाई, आप लोगों को क्यों लगता है हम राहुल के चमचे हैं? राहुल की माँ की चूत खुश भोजपुरी में भी गाली दे क्या राहुल को, तब आपको यकीन होगा हम निरपक्ष पत्रकार हैं।
अरे रवीश जी, मैं तो मजाक कर रही थी।
अरे जब आपको मजाक ही करना है तो बाकी लेडीज लोग की तरह बूब्स और पीरियड वाला जोक सुनाइए ना। और ये मास्क कहाँ है आपका?
रवीश जी वो मैंने व्हाट्सएप पर पढ़ा है, वैक्सीन आ चुकी है इसलिए अब मास्क की जरूरत नहीं है।
देखिए व्हाट्सएप पे लिखी हर बात सच नहीं होती।
अच्छा आपसे किसने कह दिया?
हम व्हाट्सएप पर पढ़े हैं।
पर आपने भी तो मास्क नहीं पहना है रवीश जी।
अरे जिसका मोदी कुछ नहीं उखाड़ पाया उसका कोरोना क्या उखाड़ पाएगा। चलिए छोड़िए, हमको आपके पेशेंट्स का इंटरव्यू लेना है, काम शुरू किया जाए।
जी जरूर, इस तरफ आइए।
इसे क्या हुआ है?
आप कुछ पूछ कर क्यों नहीं देखते?
कैसे हो भाई, क्यों आए हो मुन्ना? बस आपका हालचाल लेने। बॉस के तुम इसके लिए हमारे दरवाजे ही चले आए। अरे हम तो एकदम चुप, विशुद्ध चूटी ये लड़के हो तुम। अरे ये तो
हर सवाल का जवाब मिर्जापुर के डायलॉग से देता है।
जिंदगी में पहली बार कोई हमको फेस टू फेस गाली दिया है। वो क्या है ना, हमको भक्त लोग से कमेंट और मैसेज में सुनने का आदत है। बरखा जी ये पचास रुपया रखिए, ये मादरचोद बाहर नहीं आना चाहिए।
ये तो आप चीटिंग कर रहे हैं रवीश जी।
अरे हम हैं भी तो बिहार से।
अब जब दे ही रहे हैं तो थोड़ा और कुछ दे दीजिए।
लीजिए ये बीस रुपया और रखिए।
अरे मेरा मतलब था।
अब लालच मत कीजिए बरखा जी, चलिए अगला पेशेंट दिखाइए।
इससे मिलिए।
इसे क्या हुआ है?
इसे बड़ा दिख होने का घमंड है।
तो सच में है क्या? आप देखकर फैक्ट चेक नहीं की।
कैसी बातें कर रहे हैं रवीश जी, मैं कैसे देख सकती हूँ?
रुकिए, तब हम अभी फैक्ट चेक कर देते हैं। क्या बात है दोस्त, कितने नंबर का अंडरवियर पहनते हो?
80.
नूब, जब नब्बे के ऊपर पहनने लगो तब बात करना। इसको जाने दीजिए बरखा जी, घमंड तोड़ दिए हम इसका। आजकल हर बीस साल के नौजवान को अपना लंड बड़ा ही लगता है। अभी हम अपना अनाकोंडा दिखा देते तो बेहोश ही हो जाता।
अगले पेशेंट से मिले।
अरे भाई, ये मोटरसाइकिल लेकर क्यों घुसा हुआ है अंदर?
अरे रवीश जी ktmlover है, छोड़िए इन सब के मुंह मत लगे, साले टॉयलेट भी बाइक पर बैठकर जाते हैं। मैं आपको अगले पेशेंट से मिलाती हूँ।
इसे क्या हुआ है? देखने में तो अच्छी खासी लग रही है।
कट्टर bts भक्त, थर्ड स्टेज।
अरे ये वही है क्या जिसमें पांच छह चाइनीज लौंडा लोग मेकअप लगा के नाचता है?
जी।
जानती हैं मेरे स्टूडियो के बाहर जो मोमो बेचता है ना, एकदम bts का मेंबर लगता है।
वह रवीश जी, आप भी रेसिज्म को बढ़ावा देते हैं।
पगली रेसिज्म नहीं फासिज्म होता है, जिसको मोदी जी बढ़ावा दे रहे हैं। लगता है गोदी मीडिया आपका भी ब्रेन वॉश कर दिया है। खैर, इसका हिस्ट्री क्या है?
इसकी हिस्ट्री तो काफी दर्द भरी है। पहले वन डायरेक्शन की चौदी थी, पर जब से वो बंद हुआ खोई खोई सी रहने लग गई।
फिर?
फिर क्या, एक दिन bts का वीडियो देख ली। पहले तो उनके मेकअप से भरे शक्ल को देखकर ऐसे लगा लड़कियां बॉय कट हेयर स्टाइल में डांस कर रही हैं। फिर क्या था, फैन गर्ल बेरोजगार थी, bts वालों ने नौकरी दे दी।
वैसे बेरोजगार तो देश का युवा भी है। हम आपको बीच बीच में याद दिलाते रहेंगे कि मोदी जी कैसे देश का गार माच रहे हैं। खैर, फिर क्या हुआ?
फिर क्या, दिन रात मीमर्स से लड़ती रहती है, सिर्फ ये प्रूव करने के लिए कि bts वाले गे नहीं हैं। बेचारी टेंशन से तो बाल झड़ गए हैं इसके।
पर इसके सर पर तो बाल हैं।
सिर्फ आगे से, पीछे से टकली है।
ऐसा क्या? अच्छा बेटी, ये bts वाले जो गाते हैं तुमको समझ आता है?
Music has no language.
कहा था ना थर्ड स्टेज।
ओहो, बताइए, इससे अच्छा तो भोजपुरी सॉन्ग्स है। गाना भले ही आपको समझ न आए लेकिन म्यूजिक वीडियो देखकर आप हिला जरूर सकते हैं। अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं तो ये टिप आपके काम आएगी। बताइए कैसा सीएम है इनका? हम तो पहली बार देख रहे हैं एक सिंगल लौंडा दूसरे सिंगल लौंडो को हिलाने से रोक रहा है। चलिए छोड़िए, आगे बढ़ते हैं। इसे क्या हुआ है?
इसे भी bts पसंद है।
bts पसंद है इसलिए अंदर डाल दी।
नहीं रवीश जी, लड़का होकर bts पसंद है इसलिए।
एक बात बताइए बरखा जी, ये bts छूने से भी फैलता है क्या?
जी नहीं रवीश जी, चुत के चक्कर में लड़के अक्सर ऐसी बीमारी के शिकार बन जाते हैं।
आपको शक कैसे हुआ इस पर?
इसका फेवरेट कलर पिंक है और फेवरेट सॉन्ग पूछने पे डायनामाइट बताता है, जबकि ये पाकिस्तानी भी नहीं है।
ना जाने क्या होगा इस देश का। खैर, चलिए अगले पेशेंट से मिलाइए।
अरे रुकिए रवीश जी, अगर सारे पेशेंट्स को इसी एपिसोड में दिखा दीजिएगा तो Episode 3 में क्या दिखाइएगा?
ये बात भी है, अगले पेशेंट से हम आपको Episode 3 में मिला देंगे। तब तक के लिए अगर आपके आसपास कोई अजीब सा पागल है तो कमेंट में लिखकर बताइए। नेक्स्ट एपिसोड में बरखा जी जरूर उसको पकड़ लेंगी।